हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम क्लास सिक्स साइंस के एम सीज MCQs करेंगे, जो चैप्टर टू के होंगे। चैप्टर टू जो है कंपोनेंट ऑफ फूड्स है, जो एनसीईआरटी के ऊपर बेस्ड है। इसके जो भी MCQs बन रहे हैं, जो मोस्ट इम्पोर्टेंट जो क्वेश्चन है, उनके ऊपर हम डिस्कशन करेंगे। अगर आप किसी भी एग्ज़ाम की या कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम या एंट्रेंस एग्ज़ाम्स की तैयारी कर रहे हैं तो इस वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक ज़रूर देखिएगा। सो आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप इस चैनल से नए जुड़े हैं सो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन का बटन ज़रूर दबाएँ ताकि आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुँचे। सो वीडियो स्टार्ट करते हैं, आज के MCQs देखते हैं। सो हम आज की इस वीडियो में चर्चा करेंगे जो मैंने पहले बताया है कि सिक्स क्लास की साइंस के ऊपर जो भी चैप्टर टू के MCQs हैं, जो भोजन के घटक हैं, कंपोनेंट ऑफ फूड्स के ऊपर जो भी MCQs हैं, उन पर डिस्कस करेंगे। सो आइए पहला क्वेश्चन देखते हैं। पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक ऊर्जा देने वाला घटक है? प्रोटीन ऑप्शन ए है, ऑप्शन बी है विटामिन और खनिज खनिज, ऑप्शन सी है रूग हगे और ऑप्शन डी है कार्बोहाइड्रेट और वसा। सो इसका आंसर जो है, जो ऊर्जा देने वाला घटक है, ऑप्शन डी कार्बोहाइड्रेट और वसा। जो कार्बोहाइड्रेट और वसा हैं, ये हमारे शरीर को जो ऊर्जा प्रदान करते हैं। हालाँकि हमें वसा से भी जो ऊर्जा है वो प्राप्त होती है, लेकिन अगर हम कार्बोहाइड्रेट और वसा की बात करें तो हमें जो ज़्यादा मात्रा में ऊर्जा मिलती है वो कार्बोहाइड्रेट से मिलती है। सो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हमारे शरीर द्वारा आवश्यक खाद्य घटकों को कहा जाता है। पहला है ऑप्शन ए है तत्व, दूसरा ऑप्शन है तत्व पोषक तत्व, तीसरा ऑप्शन है टुकड़े और चौथा ऑप्शन है आभूषण। ये तो हमें सभी को श्योर है कि आभूषण तो नहीं होगा, ना ही टुकड़े होगा। सो इसका ऑप्शन है बी पोषक तत्व, जो हमारे शरीर को जिनकी सबसे ज़्यादा ज़रूरत होती है, वो खाद्य घटक जो हैं वो पोषक तत्व हैं। सो आइए देखते हैं पोषक तत्व होते क्या हैं। भोजन के अवयवों में कुछ घटक होते हैं जिनकी हमारे शरीर को ज़रूरत होती है या आवश्यकता आवश्यकता होती है, ऐसे घटकों को पोषक तत्व कहा जाता है। अगर हम शॉर्ट में कहें तो पोषक तत्व वो तत्व हैं, हैं जिनकी हमारे शरीर को आवश्यकता होती है। सो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा एक ऊर्जा देने वाला घटक है?
ऑप्शन ए है प्रोटीन, ऑप्शन बी है विटामिन और खनिज, ऑप्शन सी है रूगरे, ऑप्शन डी है कार्बोहाइड्रेट और वसा। तो इसका आंसर है डी ऑप्शन, कार्बोहाइड्रेट और वसा। सो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। विटामिन और खनिज हैं सुरक्षात्मक भोजन, ऑप्शन ए है, ऑप्शन बी है ऊर्जा दे रहे भोजन, ऑप्शन सी है शरीर निर्माण करने वाले भोजन, ऑप्शन डी है रूह। सो इसका ऑप्शन है सुरक्षात्मक भोजन। जो विटामिन और खनिज हैं ये हमारे शरीर की सुरक्षा करते हैं, ये हमारे शरीर की बीमारियों से सुरक्षा करते हैं विटामिन और खनिज। सो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। स्कर्वी की कमी, स्कर्वी जो रोग है वो किस के कारण होता है? ऑप्शन ए है विटामिन ए, ऑप्शन बी है विटामिन बी, ऑप्शन सी है vitamin C, option D D है विटामिन डी। जो स्कर्वी रोग होता है वो विटामिन सी के कारण होता है। सो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से किस खाद्य पदार्थ को कार्बोहाइड्रेट सबसे ज़्यादा होते हैं या जिसको कार्बोहाइड्रेट भोजन भी बोलते हैं? ऑप्शन ए है चावल, ऑप्शन बी है ग्राम, ऑप्शन सी है गोभी, ऑप्शन डी है दलहन। सो हम सभी जानते हैं कि चावल जो है एक कार्बोहाइड्रेट का भोजन है। इसमें भरपूर मात्रा में जो कार्बोहाइड्रेट तत्व होते हैं, जो लोग जिम जाते हैं उनको जो जिम गाइड होते हैं, जो उनको जिम की गाइड ट्रेनिंग देते हैं, उनको बोलते हैं कि चावल सबसे ज़्यादा खाइए। सो ऑप्शन इसका आंसर है ए, जिनमें सबसे ज़्यादा कार्बोहाइड्रेट होते हैं वो चावल है। सो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। रतौंधी किसकी कमी के कारण होता है? ऑप्शन ए है विटामिन ए, ऑप्शन बी है विटामिन बी, ऑप्शन सी है विटामिन सी, ऑप्शन डी है विटामिन डी। जो रतौंधी रोग है वो विटामिन ए की कमी के कारण होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सो, आज की वीडियो में इतने ही क्वेश्चन थे। सो, अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। सो, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में कुछ MCQs के साथ, नए चैप्टर के MCQs के साथ। So thanks you, thanks for watching.